हालो फ्रेंट्स वेल्कम टू माई यूट्यूब चानल दोस्तों आज का वीडियो जो में लेकर आई हूँ वो है बाल गिरने से बचने बाले बहुत ही सर उपाहूं के बारे में दोस्तों शिका काई और आमले से बालों को लंबा और घना आप कर सकते हैं ये बहुत ही आयरवेदिक और स्पेशल तरीका है जो बहुत ही पुराने टाइम से चला रहा है इससे आप अपने बालों को लंबा कर सकते हैं घना कर सकते हैं और जढ़ने बाल बिल्कुल बंद हो ज शीका काई और आमले का प्रयोग अगर हम हर रोज अपने बालों पर करते हैं तो कुछ ही दिनों में हमारे बाल घने और लंबे हो जाएंगे इसका प्रयोग लगातार करने से बाल गिरने जड़ने स्फेध होने बंध हो जाते हैं तो चलिए जानते हैं कैसे हम इसका प्रियोग कर सकते हैं आपको कुछ समागरी की जरूरत होगी जैसे कि शिका काई 50 ग्राम, आमला 50 ग्राम, जल 150 मिलिलिटर तो एक मिट्टी के बतर में शिका का यामला और जल को डाल कर अच्छी तरह से गोल कर ढख देना है आपने और सुबे उस गोल को चान लेना है और उस पानी से अपने सर में थोड़ी-थोड़ी मालिश करनी है दोस्तों अगर आप इसका इस्तेमाल सर्दियों में कर रहे हैं तो आप सुबे इसमें थोड़ा गुनगणा पानी मिक्स कर सकते हैं ताकि आपको ये ठंडा ना लागे अगर आप इसे गर्मियों में यूज कर रहे हैं तो आप इसमें दही यूज कर सकते हैं दही इसमें मिक्स करके आप अपने बालों में अच्छी तरह से इस तेल की पानी की मालिश कर सकते हैं और एक घंटे तक मालिश करके छोड़ दीजी और फिर अपने बालों को वाश किजिए लगाता दस दिन आप इसे यूज कीजिए दस दिन यूज करने के बाद वान वीक छ जादा बेनेफीशिल है कि आप अगर नेट पर भी सर्च करेंगे तो आपको सबसे पहले यही बताया जाएगा कि आमला शीका काई सबसे बैस्ट है बालों के लिए तो आपके बाल वाइट आने स्फेध आने बंध हो जाएंगे घंए होंगे लंबे होंगे तो आप इसे इ जरूर कर लें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अप्लोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकी तो दोस्तों मीलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक गुडबाई स्टे हैल्दी